अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो लेक्चर में हमारे पास पेपर है GC main campus का पेपर है, MSc 4th semester का कम्यूटिंग टूल का पेपर है, अ, 2019 का मेन कैंपस का फाइनल पेपर है हमारे पास, जिसको हम आज जो है वो इसका सोल्यूशन देखने लगे हैं। अ, जैसे कि आपको पता है कि ये जो पेपर्स के सोल्यूशन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है MSc 4th semester के लिए भी और BS 8 semester के लिए भी, ठीक है, क्योंकि कम्यूटिंग टूल के पेपर बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है बच्चों को, तो जिसका हम सोल्यूशन देखने लगे हैं। तो आपने क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक किया करें और अपना फीडबैक मस्त दिया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। उसके अलावा अपने सारे के सारे क्लासमेट्स को शेयर करें ताकि सबको पेपर्स के सोल्यूशन मिल सकें। और अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी पेपर का सोल्यूशन मिस ना हो सके, उसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले, जिससे आपका कोई भी पेपर का सोल्यूशन मिस नहीं होगा। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको सारे के सारे पेपर्स एक साथ मिलें, कलेक्शन बनी हुई, तो उसके लिए आप playlist पर जाएं। बहुत से बच्चों को playlist का नहीं पता होता, तो डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक पड़ा हो, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी playlist ओपन हो जाएगी और वहाँ से आप आ, जो भी पेपर चूज़ करना चाहते हैं आप चूज़ कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो लेक्चर। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है, draw the graph of the following function. हमारे पास फंक्शन है f of x y equal किसके, sine of x plus y square as x equals to minus three and minus three and plus three and y equals to plus minus two. ये हमने क्वेश्चन जब वो, अ, 2019 का हमारे पास पेपर है, अ, फाइनल का, और ये पेपर, अ, ये जो क्वेश्चन है ये मिड के पेपर में भी आया था, ठीक है, 2019 का जो मिड का पेपर है। तो खैर हम इसका सोल्यूशन देखेंगे। यहाँ से ही आपको नज़र आ रहा है कि पेपर किस तरह से रिपीट होंगे, हालांकि ये मेन कैंपस के पेपर हैं। सेम चीज़ भी एफिलिएटेड कॉलेजेस के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके पेपर भी यहीं से रिपीट होते हैं, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे पेपर्स के सोल्यूशन आप लोगों के लिए। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है, फॉर द फंक्शन। फंक्शन आपके पास क्या है, एफ ऑफ एक्स इक्वल किसके, e raise to minus one over, one minus x. Write a program to calculate its left and right limit at x equals to 0 and 1 and also write, uh, comments, uh, to draw its graph, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है, uh, uh, write program and, uh, comments to calculate the first and second derivative of the derivative, uh, tan x square and calculate its maximum value. Next हमारे पास क्या है, write the procedure to draw the unit circle by using the parametric equation in uh, cylindrical and, uh, rectangular coordinate, ठीक है। तो ये आपके पास क्वेश्चन है, अ, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 और 4। वैसे तो इस क्वेश्चन, इस पेपर में, अ, ज़्यादा क्वेश्चन है, eight, I think 8 question है, तो बारी बारी हम उनको रीड आउट भी करेंगे और उनका सोल्यूशन भी देखेंगे। फिलहाल हमने ये चार क्वेश्चन जो है वो रीड आउट किए हैं और इन चारों क्वेश्चन का हम सोल्यूशन बारी बारी तरतीब से देखेंगे। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 1 का सोल्यूशन देखते हैं, देन 2, 3 एंड 4 का सोल्यूशन देखेंगे। तो हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के सोल्यूशन की तरफ।
तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपके पास क्वेश्चन नंबर वन है और इसका हम सोल्यूशन देखने लगे हैं। तो हमारे पास फंक्शन क्या है, sine of x plus y square है और हमने एक्स इक्वल किसके है प्लस माइनस थ्री और वाई इक्वल है प्लस माइनस टू के। तो हमने यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ करना था जो कि हमने ड्रॉ कर लिया है और ये आपके पास क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टू के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन आपके पास आपके पास एक फंक्शन है, write a program to calculate left left and right limit आपने कैलकुलेट करनी है और हमने इसको ग्राफ भी स्केच करना है। तो सबसे पहले हम uh, इसके प्रोग्राम को राइट प्रोग्राम राइट करते हैं और उसके बाद लेफ्ट और राइट लिमिट कैलकुलेट करें करेंगे और देन हम इसका ग्राफ ड्रा करेंगे। तो आपके पास फंक्शन क्या है, function f of x equal किसके e raise to minus one over one minus x के। तो ये आपके पास क्वेश्चन है जिसको हम सोल्यूशन देखने लगे हैं। तो यहाँ से हम इसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक हम इसको नोट करेंगे। उसके बाद हमने इसका ग्राफ प्लॉट करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। तो हम इसका ग्राफ भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने ग्राफ प्लॉट कर लिया है इस फंक्शन का और ये आपके पास क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थ्री के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है, राइट द प्रोग्राम. हमने प्रोग्राम राइट करना है और कैलकुलेट करना है। फर्स्ट और सेकंड डेरिवेटिव हमने कैलकुलेट करना है टेन एक्स स्क्वायर का और and calculate its maximum value, maximum value calculate करनी है। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री का सोल्यूशन स्टार्ट होता है। फंक्शन हमने लिख लिया, टेन टेन एक्स स्क्वायर हमने लिख दिया और हम यहाँ तक आप इसको नोट करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट आप यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट करेंगे और ये आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री का सोल्यूशन होता है कंप्लीट। ये आपके पास आंसर है क्वेश्चन नंबर थ्री का। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर है, write the procedure to draw the unit circle by using parametric equation in cylindrical and rectangular coordinates. आपने पैरामीट्रिक इक्वेशन लिखनी है किसकी, पैरामीट्रिक इक्वेशन यूज़ करनी है सिलेंड्रिकल और पोलर कोऑर्डिनेट्स की और ड्रॉ करना है आपने यूनिट सर्कल ड्रॉ करना है, ठीक है। तो हम क्वेश्चन नंबर फोर के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। प्रॉपर हम इसका सोल्यूशन देख लेते हैं जहाँ पर हम यूनिट सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं by using parametric equation in cylindrical and rectangular coordinates, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम एक सर्कल, एक यूनिट सर्कल हम प्लॉट करेंगे x square plus y square equals to one, ठीक है। हम इसको प्लॉट करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि हमने सिलेंड्रिकल और रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ करने हैं, उसकी पैरामीट्रिक इक्वेशन यूज़ करते हुए हमने यूनिट सर्कल ड्रॉ करने थे। तो एक सर्कल तो हमने ड्रॉ कर लिया, अब दूसरा हमने सर्कल ड्रॉ करना है। हमने एक और सर्कल ड्रॉ किया है क्योंकि हमने दो कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ करने थे और ये एक और कोऑर्डिनेट सिस्टम है जिसको हमने यूज़ किया और ये एक यूनिट सर्कल हमने ड्रॉ किया है। और ये आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन होता है कंप्लीट। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर फाइव को रीड आउट करेंगे, देन हम उसका सोल्यूशन देखेंगे।
तो देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है how we can draw the bracket function in the domain minus ten to ten. हमने minus ten to ten domain रखते हुए ब्रैकेट फंक्शन ड्रॉ करना है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है how to factorize and evaluate the function. हमने फैक्टराइज और एवेल्यूएट करना है फंक्शन, जबकि यहाँ पे एक्स इक्वल है थ्री माइनस थ्री और वन के। सेम क्वेश्चन हमने मिड के जो पेपर्स हुए हैं जीसी मेन कैंपस 2019 का जो पेपर हमने uh, जिसका सोल्यूशन देखा है उसमें भी सेम क्वेश्चन था, लेकिन वहाँ पर domain minus five to five थी, यहाँ पर domain minus ten to ten है, ठीक है। और ये जो factorize and evaluate the fraction, हमने ये जो फ्रैक्शन हमने देखी है फ्रैक्शन सेम थी, बस हमारे पास एक्स की वैल्यूज चेंज थी, यानी कि यहाँ से आपको इंपॉर्टेंस नज़र आ रही है इन पेपर, ये पेपर कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पेपर जो है वो मेन कैंपस में रिपीट हो रहे हैं तो एफिलिएटेड कॉलेजेस में डेफिनेटली रिपीट होंगे। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, calculate the approximate and numerical value of the integral zero to one sine x cos x d x and also write a program to compare both results, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट है, लेट कहते हैं कि फंक्शन आपके पास क्या है, f of x y equal किसके है, sine x square y over x square plus four x y square. Calculate करना आपने f of one minus one and graph आपने प्लॉट करना है, plot graph contour plot of the f of x y on a region containing zero zero. तो ये आपके पास क्वेश्चंस हैं जिनको हमने रीड आउट किया, तो अब हम इनके सोल्यूशन देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर फाइव का सोल्यूशन देखेंगे, यानी कि जिस तरह से हम स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चंस के सोल्यूशन देख रहे हैं इसी तरह से हम सोल्यूशन देखते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है जिसमें हमने ब्रैकेट फंक्शन ड्रॉ करना है domain minus ten to ten. तो हम ब्रैकेट फंक्शन को ड्रॉ कर लेते हैं और यहाँ पे पास क्वेश्चन नंबर फाइव का सोल्यूशन होता है कंप्लीट यहाँ तक, ठीक है। ये ग्राफ आपने ड्रॉ करना है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर सिक्स के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमने क्या करना है, how to factorize and evaluate the fraction. Fraction आपके पास गिवन है for x equals to three minus three and one के, तो हमने इसको क्या करना है, हमने फैक्टराइज और एवेल्यूएट करना है इस फ्रैक्शन को, और ये आपके पास फंक्शन है, फंक्शन को आपने सॉल्व करना है f f of three, f of minus three और एफ ऑफ वन के तहत, और ये आपके पास इसका सोल्यूशन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर सेवन के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, कैलकुलेट करना है, calculate and approximate and numerical value of the integral zero to one sine x cos x d x, also write the program to compare both result. आपने प्रोग्राम लिखना है जिसमें आपने रिजल्ट्स को कंपेयर करना है, और यहाँ पे पास क्वेश्चन नंबर सेवन का सोल्यूशन स्टार्ट होता है जिसमें हमने फंक्शन लिख दिया integral zero to one sine x cos x d x, ठीक है, और हमने इसको कैलकुलेट किया, इसका सोल्यूशन निकाला है, और यहाँ पे पास क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है। जैसे कि आपको पता है कि हम जीसी मेन कैंपस फाइनल जो एग्ज़ाम्स हैं वो 2019 का, उसको हम डिस्कस करें Computing टूल का MSc 4th semester का। और ये जो सेम पेपर है ये MSc, sorry BS 8 semester के स्टूडेंट भी इसको नोट डाउन करें, इसको तैयार करें ताकि आपकी एग्ज़ाम बहुत अच्छे से तैयार हो, आ, मतलब क्लियर हो सकें, क्योंकि यहाँ से पेपर जो रिपीट होता है। उसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक किया करें और अपना फीडबैक मस्त दिया करें। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 के सोल्यूशन की तरफ, जो कि आज के वीडियो लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है। पेपर में हमारे पास लास्ट जो क्वेश्चन है हम उसको डिस्कस करने लगे हैं। तो हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के, क्वेश्चन नंबर 8 के सोल्यूशन की तरफ। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8 है जो कि आज की वीडियो लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है और पेपर में भी यही क्वेश्चन जो है लास्ट क्वेश्चन है। लेट करते हैं कि फंक्शन आपके पास क्या है, sine square, sine x square y over x square plus four x y. Calculate करना है f of one minus one and graph contour plot of f of x y on the region containing 0 0। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 8 है, हम इसका सोल्यूशन देखने लगे हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने फंक्शन ले लिया sine of x square y over x square plus four x y और आपने यहाँ तक इसको सॉल्व किया और नेक्स्ट हम इसका ग्राफ भी प्लॉट कर लेते हैं। और ये देखें, ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 8 का ग्राफ है जिसको हमने प्लॉट किया है और यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन नंबर 8 का सोल्यूशन होता है कंप्लीट। कोई भी चीज़ अगर समझ नहीं आती तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारे के सारे पेपर्स के सोल्यूशन मेरे चैनल से मिलें, जो कि इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। उसके अलावा अपने सारे के सारे क्लासमेट्स को इन पेपर्स के सोल्यूशन मस्ट शेयर किया करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। काफ़ी नीड बेस्ड स्टूडेंट्स होते हैं जो अपनी स्टडी बड़ी मुश्किल से कर रहे होते हैं, ठीक है, क्वालिफ़िकेशन कंप्लीट करते हैं बड़ी मुश्किल से, तो उनको हेल्प मिल जाएगी अगर आप उनको शेयर करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।